आश्खकल की भागदोड भरी जिन्दिगी और गलत खानपान की वजह से ज्यादा तलोग माईग्रेन की समस्य का शिकार हो रहे हैं माइगरेन होने से सिर में बहुत तेज दर्द होता है जिसे सहन करना मुश्किल हो जाता है माइगरेन का दर्द लोगों को बहुत परिशान करता है जिसकी वज़ा से उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है इस दर्द की वज़ा से उल्टी आना थकान महसूस होना और चक्कर आने की समस्या हो सकती है माइग्रेन के दर्द से राहत पाने के लिए लोग डॉक्टर की सलाह लेते हैं और दवाईयों पर निर्वर हो जाते हैं लेकिन कभी-कभी कुछ उपाय भी आपको इस समस्या से राहत दिला सकते हैं कुछ ऐसे फल भी हैं जो माइग्रेन की समस्या से आपको राहत दिलाने में मदद कर सकते हैं तो आई ये जानते हैं इन फलों के बारे में सबसे पहले बात करते हैं सेव के बारे में माइग्रेन के दर्द से राहत पाने के लिए सेब का सेवन करना बहुती फाइदेबन माना जाता है क्योंकि इसे में आइरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो माइग्रेन के दर्द से छुटकारा दिलाने में मदद करता है साथ ही ये माइग्रेन के दर्द के कारण होने वाली आँखों की समस्या को भी दूर करने में मदद करता है दूसरा तरीका है नीबू माइग्रेन के दर्द में नीबू का सेवन करना बहुती फाइदेबन होता है नीबू में मैगनीशियम के गुड़ पाई जाते हैं जो दर्द और सूजन को कम करने में मदद करते हैं माइगरेन का दर्द होने पर एक गिलास नीबू पानी पीने से दर्द कम हो सकता है तीसरा तरीका है शकरकंद माईग्रेन के दर से रहत पाने के लिए शकरकन का सेवन करना बहुती फाइदे मन माना जाता है शकरकन में बिटामिन E और अन्य बिटामिन भी भरपूर मात्रा में पाई जाती है जो दर्द में रहत दिलाने में मदद करती है चौथा तरीका है केला माईग्रेन के दर से रहत पाने के लिए केले का सेवन करना बहुती फाइदे मन माना जाता है केले में पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है जो माईग्रेन के दर को कम करने में मदद करता है